अब ये एंड्रोपॉज होता क्या है? आप सोच रहे होंगे हमने तो पहली बार सुना है, कितनी बार बोल चुका हूँ, और ये भी बोल चुका हूँ कि यदि आप अपनी लाइफ स्टाइल ठीक कर लोगे तो आपको ये हार्मोन कम नहीं होगा, आपका जो पेट है वो बाहर निकलना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि हमें पता है ना कि लेट शादी करने के क्या नुकसान है। दोस्तों आज की वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा एंड्रोपॉज। अब ये एंड्रोपॉज होता क्या है? आप सोच रहे होंगे हमने तो पहली बार सुना है, इसी के बारे में डिस्कस करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, स्पेशली पुरुषों के लिए, और जिसकी उम्र 30 साल या 35 साल या 40 साल क्रॉस हो चुकी है ना, उन्हें तो ये वीडियो जरूर देखनी चाहिए। देखिए, यदि हम बात करें एंड्रोपॉज की, इसका मतलब है कि जो male menopause. अब ये male menopause kya hota hai? मेनोपॉज आपने सुना है। मेनोपॉज का मतलब है जब महिलाओं का जो सेक्सुअल लाइफ है वो ख़त्म हो जाती है, यानी कि जब उनके पीरियड है वे बंद हो जाते हैं, तो उनकी जो रिप्रोडक्टिव एज है यानी उनकी जो सेक्सुअल एज है वो भी ख़त्म हो जाती है जब मेनोपॉज का टाइम आता है। तो ऐसा ही जैसे मेनोपॉज है महिलाओं में, ऐसे ही पुरुषों में होता है एंड्रोपॉज। ये मैं कहता हूँ किसी को नहीं पता है, पुरुषों को तो कुछ पता ही नहीं इसी के बारे में। ये कहते हैं कि हमारी जो सेक्सुअल लाइफ है वो ख़त्म हो रही है, ये तो सब बोलेंगे, लेकिन ये नहीं सोचे कि हो क्यों रहा है, कारण क्या है। अभी हम इसी के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। देखिए एंड्रोपॉज का मतलब क्या है, सिंपल सी लैंग्वेज में आपको समझाने की कोशिश करूं। जब आपकी उम्र मान के चलिए 35 साल हो गई, तो 35 साल के बाद क्या होता है? वैसे अब तो मैं देख रहा हूँ 30 साल के बाद ऐसे लक्षण आने स्टार्ट हो गए हैं, क्योंकि मैं डेली क्लिनिक पर देख रहा हूँ और जो मेरे पास पेशेंट आ रहे हैं ना, वे 30 साल के, 32 साल के, 34 साल के ऐसे पेशेंट ज़्यादा आ रहे हैं। और मैं सोचता हूँ कि यार इनको सेक्सुअल प्रॉब्लम कैसे हो गई, ये बहुत सोचने वाली बात है। तो वे मेरे पास सिम्टम्स लेकर के आते हैं। यदि आपको भी ऐसे लक्षण हैं आप मैच कीजिए और देखिए जो मैं आपको बोल रहा हूँ ना, एक एक वर्ड बिल्कुल प्रैक्टिकल है, मेरा एक्सपीरियंस है, जो मैं डेली क्लिनिक पर अपने पेशेंट को देखता हूँ वही मैं एक्सपीरियंस आपको बता रहा हूँ। जब हमारे पास पेशेंट आते हुए कहते हैं कि हमारी जो डिज़ायर है वो ख़त्म हो रही है, यानी कि हमारी इच्छा ही नहीं करती करने की, हमारी जो परफॉर्मेंस है वो कम होती जा रही है, यानी कि हम एडी की तरफ जा रहे हैं, इरेक्टाइल डिस्फंक्शन की तरफ जा रहे हैं, ये लक्षण आते हैं। इसके साथ और क्या लक्षण आते हैं एंड्रोपॉज में? देखिए जब एंड्रोपॉज हो जाता है तो सबसे पहले आदमी चिड़चिड़ाना स्टार्ट हो जाता है। आप देखना जो 35 साल का या 40 साल का इंसान होगा कहीं ना कहीं चिड़चिड़ा होना स्टार्ट हो जाता है, उसका जो स्ट्रेस लेवल है वो बढ़ना स्टार्ट हो जाता है, चिड़चिड़ा हो जाएगा, गुस्सा, हर बात पर गुस्सा आएगा उसको। आप 20-25 साल के लड़के को देखें वो चिड़चिड़ा नहीं है, वो एक्टिव है, लेकिन 35-40 साल का आदमी एक्टिव नहीं है। ये क्या कारण हो रहा है? इसका मतलब उसका जो हार्मोन है, कौन सा हार्मोन? पुरुषों वाला हार्मोन जिसको बोलते हैं टेस्टोस्टेरोन हार्मोन। इसके बारे में देखो मैंने कितनी बार बोल चुका हूँ इस हार्मोन के ऊपर।
कितनी बार बोल चुका हूँ और ये भी बोल चुका हूँ कि यदि आप अपनी लाइफ स्टाइल ठीक कर लोगे तो आपको ये हार्मोन कम नहीं होगा। तो 35 साल के बाद क्या होता है कि जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन है वो धीरे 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 कम होना स्टार्ट हो जाता है। तभी ये लक्षण आने स्टार्ट हो जाएंगे, चिड़चिड़ापन आना स्टार्ट हो जाएगा, आपको हर बात पर गुस्सा आएगा, आप अकेला रहना पसंद करोगे। और सबसे अच्छी वो गलत बात क्या होती है इसमें, आपको भूलने की बीमारी हो जाएगी। 35 साल 40 साल के बाद देखना, आप खुद ही देखिए, यदि आपकी उम्र 35 साल से ऊपर है तो आप खुद अपने आप को मैच करो कि आपको ये सिम्टम्स आ रहे हैं नहीं आ रहे। आपको भूलने की बीमारी हो जाएगी, आपका जो मसल्स मास है यानी कि आपका जो बॉडी पे जो मसल्स है वो लॉस होना स्टार्ट हो जाएगी, आपका जो पेट है वो बाहर निकलना स्टार्ट हो जाएगा, आप एक्सरसाइज करना मन ही नहीं करेगा आपको करने का यदि आपकी उम्र 35-40 साल हो गई है। लेकिन आप अपनी एज को देखो, 20 साल, 20 साल में आप इतने एक्टिव क्यों थे? आप दौड़ भाग भी करते थे, आप खुश भी रहते थे हर समय, कोई चिड़चिड़ापन नहीं था। और आप अपने आप को आज देखो तो ये जो लक्षण आ रहे क्यों आ रहे हैं? ये सारा खेल है टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का, क्योंकि वो 35 साल के बाद डाउन होना स्टार्ट हो जाता है। और मैं आज देखिए, आज एक चीज़ और मैं देख रहा हूँ कि जो आज के लड़के भी जो शादी कर रहे हैं वे 30 साल के बाद कर रहे हैं। ये सबसे गलत है, क्योंकि 30 साल के बाद तो ऑटोमेटिक आपका टेस्टोस्टेरोन डाउन होना स्टार्ट हो जाएगा। तो कभी भी मैंने इसके ऊपर वीडियो बना भी चुका हूँ कि लेट शादी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जब लेट शादी करते हैं ना तो वे फिर हमारे पास ही आते हैं, क्योंकि हमें पता है ना कि लेट शादी करने के क्या नुकसान है। तो एक तो कभी लेट शादी मत कीजिए, क्योंकि देखिए ये नेचुरल है, 30 साल 35 साल के बाद ऑटोमेटिक जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन है उसका लेवल डाउन होना स्टार्ट हो जाता है और ये लक्षण भी जो मैं आपको बता रहा हूँ ये भी आने स्टार्ट हो जाएंगे। अब आपको करना क्या है, देखिए सबसे पहले तो आप अपना जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन है उसका लेवल चेक कराइए, और स्पेशली सुबह के समय यदि खाली पेट और उसका ब्लड का जो अपना टेस्टोस्टेरोन हार्मोन है वो चेक कराइए। यदि कम है तो उस पर तुरंत ध्यान दीजिए। और यदि आप चाहते हो कि आपका जो टेस्टोस्टेरोन लेवल है वो डाउन ना हो तो अपनी लाइफ स्टाइल चेंज करिए। लाइफ स्टाइल देखिए, सारा खेल लाइफ स्टाइल का है। जिस दिन आप, आप अपनी लाइफ स्टाइल को चेंज कर लोगे तो आपका टेस्टोस्टेरोन हार्मोन चाहे आपकी उम्र 50 साल हो जाए कम नहीं होगा, ये मेरा दावा है। और यह होगा कैसे? लाइफ स्टाइल चेंज करने। इसके ऊपर मैंने बहुत सी वीडियो बना चुका हूँ, आज मैं ऐसा कोई डिस्कस नहीं करने वाला हूँ। बस मैं आपको एक क्या कहने वाला हूँ कि अपना जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन डाउन मत होना।
क्योंकि फिर आपको क्या हो जाएगा, एंड्रोपॉज, और एंड्रोपॉज में ये लक्षण आने आने स्टार्ट हो जाएंगे। अब जब आपका मान के चलिए आपका टेस्टोस्टेरोन डाउन आ गया, आपने अपनी लाइफस्टाइल चेंज नहीं की, या हो सकता है कि समय बीत गया, आप नहीं कर पाए। अब आपने देखा कि आपका जो मेडिकल जो टेस्ट है उसमें आपका टेस्टोस्टेरोन हार्मोन डाउन है, फिर क्या करें आप? देखिए कुछ देखिए मैं आपको पहले कह चुका हूँ, आज भी कह रहा हूँ और पहले भी कह चुका हूँ, इन फ्यूचर भी ये कहूँगा कि आप अपना पैसा बर्बाद ना करें। मैं देखता हूँ कि जो आज के लड़के हैं वे क्या करते हैं कि टेस्टोस्टेरोन हार्मोन के इंजेक्शन लेना स्टार्ट करते हैं। ये सबसे गलत है। यदि आप बाहर से टेस्टोस्टेरोन हार्मोन के इंजेक्शन लोगे तो क्या होगा, आपका जो ब्रेन है, जो आपका टेस्टिस है, वो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन नहीं बनाएगा, मतलब अंदर से बनाना बंद कर देगी मशीन। आप डिपेंड हो जाओगे बाहर से, और जब आप बाहर से बंद कर दोगे लेना इंजेक्शन तो आपका ब्रेन तो बना नहीं रहा है, तो इसका मतलब क्या होगा, आपके जो टेस्टिस है वे सिकुड़ जाएंगे, श्रिंक हो जाएंगे। इसलिए कभी भी टेस्टोस्टेरोन बढ़ाने के लिए इंजेक्शन वगैरह मत लेना, ना स्पेशली टेस्ट जो है ना कोई गोली वगैरह खाना। इसका सबसे बेस्ट इलाज है होम्योपैथी में। होम्योपैथी में इतनी बेस्ट मेडिसिन है जो आपका नेचुरली आपका टेस्टोस्टेरोन बढ़ाएगी, और सबसे अच्छी बात है आपको कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा और आपको कोई भी ऐसे लक्षण नहीं आएंगे जो आप एंड्रोपॉज के। अब आपको इसका कॉम्बिनेशन, ये मेरे हाथ में है ड्रॉप, इसको मैंने बोला है टेस्टो बूस्टर ड्रॉप, और मैं ये आपको बेच नहीं रहा हूँ, ना मुझसे लेने की आपको ज़रूरत है, मैं आपको कोई बेचने नहीं आया हूँ। मैंने इसका पूरा कॉम्बिनेशन, एक वीडियो है, मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप जाना, इस वीडियो को देखना और इसमें जो कॉम्बिनेशन है वो खुद अपने आप बनाना, मुझसे परचेज मत करना, क्योंकि मैं यहाँ बेचने नहीं आया हूँ, मैं आपको बोल रहा हूँ, और ना ही मैं आपसे कोई पैसा कमाने या लूटने, ऐसा कोई मेरा इंटेंशन नहीं है। आप जाइए फार्मेसी पर, ये कॉम्बिनेशन बनाइए और इसको पीना स्टार्ट कीजिए, पंद्रह दिन, एक महीना, दो महीना, और फिर अपना टेस्ट कराना, देखना आपको जो टेस्टोस्टेरोन है वो पूरा हो जाएगा, यहाँ तक कि बढ़कर आएगा। और आपके जो ये लक्षण आ रहे हैं ना, ये डिजायर, परफॉर्मेंस, चिड़चिड़ापन, भूलने की बीमारी, गुस्सा, ये सारे जो लक्षण है ये गायब हो जाएंगे। और कहीं भी अपना देखिए जो आपका पैसा है वो एक रुपया भी खर्च करने की आपको ज़रूरत नहीं है, किसी को देने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आपको ये जो मेरी ड्रॉप है होम्योपैथिक के, फार्मेसी पर आराम मिल जाएगा, आराम से मिल जाएगी कॉम्बिनेशन। नहीं आपको समझ में आ रही है या आपको सोच रहे कि मैंने अपना टेस्ट टेस्टोस्टेरोन चेक कराया है, समझ में नहीं आ रहा, हाँ वो रिपोर्ट आप मुझे स्क्रीन पर जो मेरे नंबर है वहाँ भेज देना, या आप ये समझ में नहीं आ रहे तो मैं तब भी आपको बता दूंगा कि इसके अंदर क्या है, कॉम्बिनेशन क्या है। पर मैं बार बार यही कहना चाहूँगा, प्लीज़ अपना पैसा बर्बाद मत करो। Thank you very much. और बदले में सिर्फ मैं आपसे क्या चाहता हूँ, कोई फीस नहीं मांग रहा हूँ, प्लीज़ चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर देना जब मैं अपना फॉर्मूला, अपना कॉम्बिनेशन आपको बता रहा हूँ। धन्यवाद।